तो बच्चों, इस वीडियो के अंदर हम करेंगे क्लास नाइन्थ के chapter number six lines and angles के एग्जाम्पल्स में से एग्जाम्पल नंबर फोर, फाइव और सिक्स। तो एग्जाम्पल फोर में हमें दिया है in figure if P Q is parallel to R S. Figure के अंदर हमें दो लाइन दे रखी है, पी क्यू और आर एस, वो दोनों आपस में पैरेलल है। And angle M X Q equal to one hundred thirty five. ये वाला जो एंगल है एम एक्स क्यू, ये वाला एंगल दे रखा है one hundred thirty five. And angle M Y R equal to forty degree. M Y R means ये वाला जो एंगल है कितने का दे रखा है, एम वाई आर एंगल दे रखा है हमें फोर्टी डिग्री का। And find angle X M Y, तो एक्स एम वाई कौन सा एंगल है, एक्स एम वाई, तो यहाँ पर बनेगा बीच में, तो हमें ये वाला एंगल फाइंड आउट करना है। तो इस एंगल को फाइंड आउट करने के लिए आपको इसमें अंदर कंस्ट्रक्शन करनी पड़ेगी। कंस्ट्रक्शन के लिए आप क्या काम करोगे, एक लाइन को ड्रॉ करोगे यहाँ से, एम पॉइंट से पास होती हुई एक लाइन जाएगी और वो लाइन क्या काम करेगी, अब उस लाइन से हम पैरेलल लाइन की प्रॉपर्टीज लगाएंगे। एक बार पी क्यू के पैरेलल मानेंगे इस लाइन को और एक बार आर एस के पैरेलल ले लेंगे इस वाली लाइन को, और वहां से पैरेलल लाइन की प्रॉपर्टीज से एक ये वाला एंगल निकालेंगे, एक ये वाला एंगल, फिर इन दोनों एंगल्स का कर देंगे सम, तो ये पूरा का पूरा एंगल हमारे पास एक्स एम वाई आ जाएगा। तो सबसे पहले जो आपने लाइन बनाई है इसका नाम दे दो कुछ, जैसे मान लीजिए इस लाइन का नाम हमने क्या दे दिया, ए बी, और इस लाइन को अब आप यहाँ पर लिखकर दिखाओगे कि जो आपने यहाँ पर लाइन मानी है वो कौन सी लाइन है और वो किसके पैरेलल आपने मानी है। तो किसी एक के पैरेलल मान लोगे इसको, या तो पी क्यू के पैरेलल मान लो या आर एस के पैरेलल मान लो, वो आपकी मर्जी है। तो सॉल्यूशन में देखिए, सबसे पहले हम लिखेंगे कि हमने एक लाइन ड्रॉ करी है, ड्रॉ अ लाइन, जिसका नाम क्या दिया है हमने यहां से यहां तक, ए बी, और मान लीजिए मैं उसको पैरेलल मान रहा हूं किसके, पी क्यू के, और वो पास कहां से कर रही है, passing through M, passing through कौन सा पॉइंट, एम पॉइंट, ठीक है। उसके बाद अब हमने यहां पर एक चीज देखी कि पी क्यू जो है वो हमने ए बी के तो पैरेलल खुद हमने कंस्ट्रक्शन से बना ली और पी क्यू आर एस के पैरेलल इसने दे रखी है, तो वहां से हम क्या कह सकते हैं कि ए बी भी आर एस के ही पैरेलल होगी। देखो क्या चीज बता रहा हूं कि पी क्यू जो है वो किसके पैरेलल है, ए बी के। ये अभी हमने बाय कंस्ट्रक्शन बनाई है, बाय कंस्ट्रक्शन, ये रहा ना, पी क्यू किसके पैरेलल है, ए बी के, आगे पीछे लिखने से कोई फर्क नहीं है। और P Q parallel to R S, ये हमें क्वेश्चन के अंदर पहले से ही दे रखा था। ये क्या हो गया, ये हो गया गिवन। तो जब पी क्यू ही ए बी के पैरेलल है, पी क्यू ही आर एस के पैरेलल है, तो दोनों में कॉमन आ रहा है ना पी क्यू, तो ए बी भी किसके पैरेलल होगी, आर एस के पैरेलल। तो आप लिख सकते हो so A B is parallel to R S.
ठीक है? अब यहाँ पर आपको पता चल गया कि तीनों की तीनों जो लाइन है वो आपस में कैसी है, पैरेलल है। तो अब यहाँ पर आप पैरेलल लाइन की प्रॉपर्टीज लगा सकते हो। तो अगर मान लीजिए मैं लेता हूँ ये वाली दोनों लाइन पी क्यू किसके पैरेलल, ए बी के, तो वहाँ से ये वाला एंगल और ये वाला एंगल मिलकर कैसे एंगल है, ये है को इंटीरियर। को इंटीरियर Angles का सम कितना होता है? 180। तो जैसे मान लीजिए मैंने इस वाले एंगल का नाम दे दिया एक्स, तो इस वाले एंगल का और इस वाले एंगल का सम कितना हो जाएगा? 180। और को इंटीरियर एंगल कैसे होते हैं, देखो मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ साइड में कि अगर मान लीजिए दो आपको लाइन दे रखी है, एक लाइन ये है और एक लाइन ये है, और इन दोनों को कट करती हुई कोई लाइन इस तरीके से जा रही है, तो इस वाले एंगल का सम और इस वाले एंगल का सम कितना होता है, इन दोनों Angles का सम होता है 180, और उनको हम क्या कहते हैं, को इंटीरियर या फिर same side of the transversal, consecutive interior भी कह सकते हो। तो ये दो पैरेलल लाइन और दोनों की दोनों ट्रांसवर्सल के सेम तरफ बनने चाहिए एंगल, तो इन दोनों Angles का सम कितना होता है 180। तो ऐसा ही कुछ कुछ यहाँ पर भी है, पी क्यू और ए बी आपस में कैसी है, पैरेलल, और ये वाली लाइन मान लो इनको काटती हुई हो गई, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये यहाँ पर जो एक्स बन रहा है, इन दोनों Angles का सम 180 होगा। बिल्कुल सेम इस तरीके का लॉजिक यहाँ पर लगाया जा रहा है। तो आप यहाँ पर क्या लिखोगे कि एंगल ये वाला जो हमें दे रखा है M X Q, now angle M X Q plus, और मान लीजिए इसका नाम फिगर में मेंशन कर देना एक्स, या फिर आप चाहो तो पूरा नाम लिखकर दिखा सकते हो। इस वाले एंगल का नाम क्या लिख दोगे, एक्स एम बी। आप चाहो तो एक्स एम बी लिख लो या फिर सीधा इसका नामकरण कर दो, एक्स दे लो, ए दे लो, वन दे लो, जो भी आपका मन करे। मैं सिंपल लिख रहा हूं कि यहाँ पर क्या एंगल है, एक्स, स्मॉल एक्स है ये वाला, ये कैपिटल एक्स है, इक्वल टू में 180 डिग्री, क्योंकि ये दोनों मिलकर कैसे एंगल है, को इंटीरियर। को इंटीरियर भी लिख सकते हो, same side of the transversal भी लिख सकते हो, कंसेक्यूटिव इंटीरियर भी लिख सकते हो, बात एक ही है। तो एम एक्स क्यू कितने का दे रखा है हमको, 135 का, तो यहाँ पर ये हो गया 135 plus x equal to 180, तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा 180 माइनस 135। इसमें से इसको माइनस करते हैं तो 180 में से 135 को माइनस करोगे तो 10 में से 5 गया तो 5, यहाँ 7 बचेगा, 7 में से 3 गया तो कितना बचा 4, और 1 में से 1 गया तो कुछ बचा ही नहीं, 0। तो x की वैल्यू कितनी आ चुकी है, 45। ये वाला एंगल निकल गया, नीचे वाला एंगल मान लीजिए मैंने यहाँ पर इसको मान लेता हूं मैं y, तो इस वाले एंगल को और इस वाले एंगल का सम करके ये निकल जाएगा। तो अब y कैसे निकालें, तो अब हमने पैरेलल लाइंस में एक प्रॉपर्टी और पढ़ी थी कि अगर कहीं पर मान लीजिए इस तरीके से दो लाइन दे रखी है, तो एक इधर वाला एंगल और एक इधर वाला एंगल, ये दोनों के दोनों एंगल मिलकर कैसे एंगल होते हैं, ऑल्टरनेट इंटीरियर, जहाँ पर क्या बन रहा हो z, इस तरीके से z बन रहा हो या फिर उल्टा z हो। जैसे अगर मान लीजिए दो पैरेलल लाइंस हैं और इनको काटती हुई ये लाइन है तो एक इधर वाला एंगल और एक इधर वाला एंगल तो ये कैसे जेड बना रहे हैं? ये उल्टा जेड बना रहे हैं। तो इस वाले एंगल का और इस वाले एंगल का सम कितना होगा? 100 सॉरी ये दोनों के दोनों एंगल कैसे होंगे? इक्वल। ऑल्टरनेट में कैसे होते हैं एंगल? इक्वल होते हैं। तो देखिए कुछ कुछ बिल्कुल सेम इसी के तरीके से यहाँ पर बन रहा है। अगर मैं इस वाले एंगल को वाई को देखूँ तो 40 डिग्री वाले के कैसा बैठेगा? इक्वल, क्योंकि यहाँ पर ये क्या बन रहा है? उल्टा जेड दिख रहा है ना? ये वाला 40 डिग्री और ये वाला एंगल, ये दोनों मिलकर क्या बना रहे हैं? ऑल्टरनेट इंटीरियर Angles. तो जो वाई वाला एंगल है वो किसके इक्वल हो जाएगा? 40 डिग्री के। तो आप यहाँ पर लिख सकते हो कि एंगल, इस वाले एंगल का नाम क्या दे रखा है हमको? M Y R. Angle M Y R इसके इक्वल हो जाएगा अपना ये वाला एंगल, एंगल वाई, क्योंकि ये दोनों के दोनों कैसे हैं? ये दोनों हैं ऑल्टरनेट इंटीरियर Angles. तो यहाँ पर लिखेंगे ऑल्टरनेट इंटीरियर Angles. तो एम वाई आर तो हमें पता है ना कितने का है, वो है 40 डिग्री का। तो एम वाई आर की जगह पर आ गया 40 और वही किसके इक्वल हो गया? वाई के इक्वल। तो अपने पास एक्स की वैल्यू भी आ गई और वाई की वैल्यू भी आ गई। अब हमें जो एंगल निकालना था, कौन सा एंगल चाहिए हमको? हमें चाहिए एंगल एक्स एम वाई। तो एक्स एम वाई ये वाला एंगल है, एक्स एम वाई यहाँ से यहाँ तक, एक्स एम वाई। तो उसके अंदर कौन कौन से एंगल है? एक एक्स है, एक वाई है, ये स्मॉल एक्स और एक स्मॉल वाई। तो आप लिख सकते हो एंगल एक्स एम वाई, वो कौन कौन से एंगल को प्लस करके आ जाएगा? एक्स को और वाई को। तो एक्स वाला कितने का है? 45 डिग्री का, तो उसको लिख लेते हैं 45, और वाई वाला कितने का है? 40 डिग्री का, तो उसको लिख लिया 40 डिग्री। दोनों को प्लस करूँगा तो कितने का आ जाएगा? 85 डिग्री। तो एंगल एक्स एम वाई अपने का कितना आया? ये वाला पूरा का पूरा एंगल आ गया 85 डिग्री का। समझ गए ना? ये हो गया आपका question number, example number 4। उसके बाद अब देखते हैं हम एग्जाम्पल नंबर 5। तो एग्जाम्पल नंबर 5 में हमें दिया है if a transversal intersect two lines such that the bisectors of a pair of corresponding angles are parallel. तो पहले इसको फिगर को हम कंप्लीट करते हैं, उसके बाद ये कह रहा है prove that the two lines are parallel. वो दोनों लाइन हमें पैरेलल बतानी है। तो इसमें क्या कहा है कि एक ट्रांसवर्सल इंटरसेक्ट कर रही है दो लाइन को। तो पहले एक लाइन बना लेते हैं हम जो कि इंटरसेक्ट कर रही होगी दो लाइंस को। तो एक लाइन पहले हम ये बना लिए, मान लीजिए इस लाइन का नाम हो गया कुछ, इसका नाम हम दे देते हैं पी क्यू।
और एक लाइन दूसरी हमने बनाई, उस लाइन का नाम हमने दे दिया मान लीजिए आर एस। तो एक लाइन ये वाली हो गई, इसका नाम हमने क्या दे दिया, आर और एस। और इन दोनों को काटती हुई एक लाइन है ट्रांसवर्जल, मान लीजिए ये ट्रांसवर्जल हो गई, और इस ट्रांसवर्जल ने इसको जिस जिस पॉइंट पर काटा है वो पॉइंट एक ये है और एक पॉइंट ये है, ठीक है। अब ये कह रहा है कि यहाँ पर जो दो Angles बन रहे होंगे, यहाँ पर एक एंगल बन रहा होगा और एक एंगल यहाँ पर बन रहा होगा, उनके जो बाइसेक्टर होंगे वो आपस में कैसे होंगे, पैरेलल होंगे, ठीक है। और आपको ये प्रूव करना है कि ये दोनों की दोनों जो लाइंस हैं ये आपस में कैसी हैं, पैरेलल हैं। हमको पी क्यू और आर एस पैरेलल करनी है, और हमें कौन कौन सी लाइन दे रखी है पैरेलल, अभी मैं आपको बता दूं। देखो यहाँ पर नाम दे दिया, जैसे मान लीजिए ए पॉइंट, यहाँ पर दे दिया मान लीजिए बी पॉइंट, यहाँ पर दे दिया मान लीजिए सी पॉइंट, और यहाँ पर दे दिया डी पॉइंट, ठीक है। और एक हमने यहाँ पर बाइसेक्टर बनाया इस पूरे के पूरे एंगल का, मान लीजिए ये एंगल था और इस एंगल का बाइसेक्टर बनाया यहाँ पर ऐसे, और एक हमने यहाँ पर एक एंगल लिया, एक इसका बाइसेक्टर बनाया और वो बाइसेक्टर हो गया ये। इसका नाम दे देते हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ पर आपने नाम दिया ई, और यहाँ पर बुक में जैसे आपका नाम दे रखा है वही दे देता हूं मैं, यहाँ पर नाम दिया है जी, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन के अंदर गिवन क्या है, आपको क्वेश्चन के अंदर ये बताया है कि ये बी ई और सी जी जो हैं ये बाइसेक्टर हैं। किस किस के, बी ई वाली जो लाइन है ये बाइसेक्टर है इस वाली लाइन का, इस वाले एंगल का। तो बाइसेक्टर का मतलब क्या होता है कि वो दो Angles इक्वल इक्वल कर देगा, मींस ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा। ए बी ई वाला जो एंगल है वो बी ई क्यू वाले एंगल के इक्वल होगा। जैसे अगर मान लीजिए पूरा का पूरा एंगल आपका 100 डिग्री का, तो 50 ऊपर 50 नीचे। और ऐसे ही ये वाला जो सी जी नाम का बाइसेक्टर है ये इस वाले एंगल का है, कौन सा एंगल, बी सी एस, ऐसे करके एंगल बनेगा ना ये। तो जितना एंगल ये होगा उतना ही एंगल ये होगा। ये क्वेश्चन के अंदर दे रखा है। और बीई और सीजी आपस में कैसी हैं, ये दोनों के दोनों जो बाइसेक्टर हैं जो कि कॉरस्पॉन्डिंग Angles का पेयर बना रहे हैं वो आपस में पैरेलल भी हैं, मींस बीई और सीजी आपस में पैरेलल हैं। और हमको दोनों लाइन पैरेलल बतानी है, मतलब पी क्यू आर एस के पैरेलल बतानी है। तो कैसे करेंगे, ध्यान से देखते रहो। तो सबसे पहले क्वेश्चन का तरीका ये होता है कि पहले हम लिखते हैं क्वेश्चन के अंदर गिवन क्या है। तो गिवन हमें एक ये चीज दे रखी है कि दो लाइन है पी क्यू और आर एस, और ए डी क्या है, ट्रांसवर्सल। तो हमें दे रखी है two lines P Q and R S and a transversal जो इनको काट रही है, ट्रांसवर्सल मतलब इन दोनों को काटने वाली लाइन, एंड ए ट्रांसवर्सल जिसका नाम क्या है ए डी, और जो कि इंटरसेक्ट कर रही है कौन कौन से पॉइंट पर, बी और सी पर। वो भी लिखना चाहो तो लिख सकते हो। और क्या दे रखा है हमें कि बी ई और सी जी जो है वो क्या है, वो बाइसेक्टर्स हैं। तो आप ये भी लिख कर दिखाओगे कि B E and C G are the bisectors. और कौन कौन से एंगल के बाइसेक्टर है ये? तो बीई वाला जो है वो तो हो गया इस वाले एंगल का, ये जो पूरा का पूरा यहाँ से यहाँ तक का एंगल है, angle A B Q. And ये वाला जो है सी जी, ये किसका बाइसेक्टर है? बी सी एस वाले एंगल का। ये वाला एंगल का नाम क्या है? Angle B C S respectively. ठीक है, ये चीज आपने लिख दी। उसके बाद हमें एक चीज और दे रखी है कि बीई और सी जी आपस में कैसी लाइन है? पैरेलल लाइंस है। जो बाइसेक्टर जो है मींस बीई और सी जी जो है, जो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल भी बना रहे हैं, वो आपस में कैसे हैं? पैरेलल है। तो आपको और क्या दे रखा है? आपको और बताया है कि BE is parallel to C G. अब हमको प्रूव क्या करना है? तो टू प्रूव में आप लिखोगे कि हमें प्रूव करना है कि पी क्यू वाली line is parallel to R S वाली लाइन। ठीक है, तो अब इसका प्रूफ देखो, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन आपको बस इसको समझना है क्योंकि इसकी फिगर आपको नहीं दे रखी है, आपको स्टेटमेंट आएगा एग्जाम में भी, बस उसको जब सॉल्यूशन उसमें दे रखा है ना बुक में, तो उसमें तो दिखा रखी है आपको फिगर, लेकिन एग्जाम में जरूरी नहीं है आपको फिगर बनी हुई आएगी, हो सकता है बस ये स्टेटमेंट बना हुआ आ जाए। तो आप किस तरीके से इसको समझोगे? तो सबसे पहले हमको एक चीज पता है कि बीई सी जी के क्या है? पैरेलल। तो जब पैरेलल लाइन है तो पैरेलल लाइन कैसे एंगल बनाती है? कॉरस्पॉन्डिंग एंगल। और कॉरस्पॉन्डिंग एंगल आपस में कैसे होते हैं? इक्वल होते हैं। तो आप यहाँ पर क्या लिखोगे कि बीई सी जी के पैरेलल है और ए डी क्या हो गई? ट्रांसवर्सल। तो आप ये कह सकते हो कि ये वाला जो एंगल है, एंगल ए बी ई, ये किसके कॉरस्पॉन्डिंग हो जाएगा? एंगल बी सी जी के कॉरस्पॉन्डिंग हो जाएगा। और क्यों होगा? इस चीज को देखो, मैं आपको बताता हूं एक दूसरे पेज पर। देखो, जैसे मान लीजिए एक लाइन दे रखी है आपको ऐसे, ये इसका नाम क्या है? बी ई, और एक लाइन आपको दे रखी है जिसका नाम क्या है? सी जी। ये दोनों की दोनों लाइन हमने बना दी या बाइसेक्टर बना दी है, और इनको काटती हुई एक लाइन जा रही है इस तरीके से, ठीक है। और इस लाइन का नाम क्या है? ये ऊपर यहां पर दे रखा है ए पॉइंट और इधर दे रखा है डी पॉइंट। तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल मिलकर कैसे एंगल होंगे? ये दोनों होते हैं कॉरस्पॉन्डिंग एंगल। इंट्रोडक्शन वाले वीडियो में खूब डिटेल में ये चीज मैंने आपको बताई थी। तो ये वाले दोनों एंगल्स को हम लिख सकते हैं कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स। तो आप यहां पर लिखोगे कि since BE is parallel to CG and AD क्या है? AD is transversal. तो आप क्या लिख सकते हो? So angle A B E, angle A B E किसके इक्वल हो जाएगा? इस वाले एंगल के, एंगल बी सी जी के equal, angle B C जी के, क्योंकि ये कैसे एंगल्स हैं? ये है कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स, ठीक है।
उसके बाद क्या करें अब? तो हमें यहाँ पर एक चीज और इंफॉर्मेशन दे रखी थी कि बीई और सीजी क्या है आपस में, ये बाइसेक्ट मतलब ये दोनों के दोनों क्या है, बाइसेक्टर हैं इन दोनों के। तो बीई से हम इस वाले एंगल का ए बी क्यू का अगर आधा करूंगा तो कौन सा एंगल बैठेगा, ए बी ई, और ऐसे ही मैं यहाँ से बी सी एस का आधा करूंगा तो कौन सा बैठेगा, बी सी जी, ये वाला जो एंगल है। और वहां से हम one upon two, one upon two काट देंगे तो ये बड़े बड़े वाले एंगल इक्वल आ जाएंगे। जब बड़े वाले एंगल इक्वल आ जाएंगे तो वो दोनों मिलकर भी कॉरस्पॉन्डिंग एंगल ही बना रहे होंगे, और हम वहां से लिख सकते हैं पी क्यू आर एस के पैरेलल है। देखो क्या समझा रहा हूं, ध्यान से समझते रहो आगे। तो अब यहां पर क्या लिखोगे कि हमें दे रखा है कि जो बी ई है वो बाइसेक्टर है किसकी, B E is the bisector of angle A B Q. और बाइसेक्टर का काम क्या होता है, बाइसेक्टर का मतलब है दो बराबर हिस्से करना। तो आप कह सकते हो कि ए बी ई वाला जो एंगल है वो किसका आधा है, ए बी ई ये वाला जो एंगल है यहां से यहां तक, ये किसका आधा है, इस वाले एंगल का। और इस वाले एंगल का यहां से यहां तक पूरा क्या नाम है, ए बी क्यू। तो आप लिख सकते हो ये हाफ है एंगल ए बी क्यू का। और ये वाली क्या मान लिया हमने, इक्वेशन नंबर फर्स्ट। इसी तरीके से हम लिख सकते हैं नीचे वाले को। तो इसमें आप क्या लिखोगे कि सिंस सी जी जो है वो बाइसेक्टर है किसका, C G is the bisector of angle B C S, angle B C S. तो इस वाले एंगल का नाम बी सी जी, तो बी सी जी किसका आधा हो गया, इस वाले एंगल का आधा। तो यहां पर आप लिखोगे B C G is half of angle B C S. और ये वाली इक्वेशन मान ली हमने इक्वेशन नंबर सेकंड। अब इक्वेशन फर्स्ट वाली को और सेकंड वाली को ध्यान से देखो। इसके हमें ये चीज पता है कि ए बी ई और बी सी जी ये दोनों के दोनों तो इक्वल हैं, यहां पर हम कर चुके हैं ए बी ई किसके इक्वल है, बी सी जी के। तो जब इन दोनों के एल एच एस इक्वल है तो दोनों के आर एच एस भी क्या होंगे, equal. A B E B C G के इक्वल है तो ये वाला भी इसके इक्वल होगा, ठीक है। या फिर आप चाहो तो इसको लिख सकते हो कि ये वाली फर्स्ट है, इसको सेकंड मान लेते हैं और इसको थर्ड। तो from first second and third हम ये बात लिख रहे हैं। तो आप यहां लिखोगे from first second and third, तीनों इक्वेशन से हम क्या कह सकते हैं, जब ये दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं, ए बी बी सी जी के इक्वल है, मीन्स दोनों के एल एच एस जो है वो इक्वल है, तो दोनों के आर एच एस भी क्या होंगे, इक्वल। तो आप लिख सकते हो half A B Q equal to half of B C S, ठीक है। और यहां से दोनों तरफ हाफ हाफ आ रहा है तो उस-, उसको क्या कर देंगे, काट देंगे। तो ये आ गया अपने पास angle A B Q angle B C S के इक्वल। अब इस एंगल को इक्वल करके हमसे क्या हुआ, तो देखिए, मैंने आपको इंट्रोडक्शन वाले वीडियो में एक चीज बताई थी कि कॉरस्पॉन्डिंग Angles क्या होते हैं और कॉरस्पॉन्डिंग Angles हम कहां पर लगा सकते हैं। तो अगर दो लाइन आपस में कैसी दे रखी हो, पैरेलल, ध्यान से समझना आप जो चीज बता रहा हूं। अगर दो लाइन आपस में कैसी दे रखी हो, पैरेलल, जैसे मान लीजिए एक लाइन ये है और एक लाइन ये है, मान लीजिए इस लाइन का लाइन का नाम एल है और इस लाइन का नाम एम है, और इनको काटती हुई ये इनकी क्या हो गई, ट्रांसवर्सल। तो अगर मान लीजिए यहां पर एक एंगल दे रखा था एक्स और ये क्या दे रखा था वाई, तो अगर आपको गिवन हो क्या कि L is parallel to M, तो आप क्या लिख सकते हो कि एक्स किसके इक्वल होगा, वाई के। कौन सी प्रॉपर्टी से, क्योंकि ये दोनों के दोनों कैसे एंगल हैं, ये दोनों हो गए कॉरस्पॉन्डिंग Angles. लेकिन इसका उल्टा भी होता है। उल्टा क्या है कि अगर मान लीजिए दो लाइन दे रखी है, हमें नहीं पता कि ये दोनों की दोनों पैरेलल है या नहीं है, लेकिन अगर मैं किसी तरीके से ये दोनों एंगल इक्वल कर दूं, अब ये दोनों Angles को मैं कॉरस्पॉन्डिंग से नहीं करूंगा, किसी और मेथड से करूंगा। तो मैंने एक्स और वाई अगर मान लीजिए इक्वल कर दिए, ये दोनों क्या कर दिए मैंने इक्वल, या फिर मुझे क्या दे रखे हैं गिवन, या मैंने इक्वल कर दिए किसी तरीके से, तो मैं क्या कह सकता हूं, अब ये दोनों की दोनों जो लाइन है एल और एम क्या होंगी, पैरेलल, और ये क्या होंगी, by the converse of corresponding Angles, क्योंकि अब उल्टा कर रहे हैं हम, converse of corresponding Angles axiom. ठीक है, मतलब क्या है इसका कि अगर पैरेलल लाइन दे रखी है तो एंगल लिख सकते हैं, और अगर एंगल ले आए तो पैरेलल लाइन लिख सकते हैं। इसमें उल्टा चलना है बस। तो यहां पर आपको पैरेलल लाइन लेकर आनी है, तो आपको किसी तरीके से ये दोनों Angles इक्वल करने पड़ेंगे। पैरेलल लाइन कौन कौन सी करनी है अपने को, पी क्यू और आर एस। तो आपको किसी तरीके से ए बी क्यू ये वाला जो एंगल है और ये वाला जो एंगल है बी सी एस, इन दोनों को इक्वल करना पड़ेगा। अगर आपने ये दोनों एंगल इक्वल कर दिए तो आप कह सकते हो पी क्यू किसके पैरेलल होगी, आर एस के। तो ये तो कर दिए ना हमने, ए बी क्यू और बी सी एस कर दिए ना, लेकिन इनको हमने कॉरस्पॉन्डिंग एंगल से तो करा नहीं है, हमने तो बाइसेक्टर वाली जो प्रॉपर्टी थी जो इसने दे रखा था उससे करा था। तो अब आप यहां पर क्या लिखोगे, यहां पर हम लिखेंगे कि ये दोनों मिलकर कॉरस्पॉन्डिंग एंगल बना सकते हैं, और फिर converse of corresponding angle, axiom से हम कह सकते हैं पी क्यू और आर एस क्या है आपस में पैरेलल हैं। तो आप यहां पर लिखोगे कि now angle A B Q and angle B C S, ये दोनों मिलकर बी सी एस फॉर्म्स कैसे एंगल, कॉरस्पॉन्डिंग Angles, ये दोनों मिलकर कॉरस्पॉन्डिंग Angles बना सकते हैं या बना दिया इन्होंने, लेकिन हमने कॉरस्पॉन्डिंग एंगल पैरेलल से नहीं लिखे हैं। तो देयरफॉर ये जो पी क्यू वाली लाइन है ये पैरेलल हो गई किसके, आर एस के, और कौन सी प्रॉपर्टी से, by converse of corresponding angle axiom, corresponding angle axiom. ठीक है, तो इसको ध्यान से देख लेना एक दो बार क्वेश्चन को, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आपने क्या क्या चीजें इसमें करी है वो चीज आपको ध्यान से देखनी है, और क्या चीज आपको गिवन में दे रखी थी। आपको बीई और सीजी जो है ये पैरेलल दे रखी है, और आपको पी क्यू और आर एस जो है ये पैरेलल लेकर आनी है। जब आपको यहाँ पर पैरेलल दे रखी थी तो पैरेलल लाइन से कॉरस्पॉन्डिंग हमने बना लिया, और जब एंगल आ गए तो उससे हमने पैरेलल लाइन बना ली। जो चीज मैंने आपको यहाँ पर बताई है अभी, अगर पैरेलल दे रखी है तो एंगल इक्वल, और अगर एंगल इक्वल तो पैरेलल लाइन। तो यहाँ पर क्या दे रखा था, पैरेलल लाइन दे रखी थी तो एंगल इक्वल, और यहाँ पर एंगल इक्वल तो पैरेलल लाइन। ठीक है, तो ये हो गया एग्जाम्पल नंबर फाइव। अब हम देखते हैं एग्जाम्पल नंबर इसका सिक्स। तो एग्जाम्पल नंबर सिक्स में दिया है हमें in figure A B is parallel to C D. A B वाली लाइन ये है, ये किसके पैरेलल है, सी डी के। And C D is parallel to E F. C D किसके पैरेलल है, ई एफ के parallel. Also E A is perpendicular to A B. E A वाली जो लाइन है यहाँ से यहाँ तक ई ए, ये ए बी के ऊपर परपेंडिकुलर है, मीन्स यहाँ पर कितने डिग्री का एंगल बन रहा होगा, नाइंटी डिग्री, क्योंकि परपेंडिकुलर नाइंटी डिग्री पर ही जाता है। If angle B E F equal to fifty five, angle B E F means ये वाला जो एंगल है कितने डिग्री का है, फिफ्टी फाइव डिग्री का। Find the values of X Y and Z. तो हमें एक्स वाले एंगल का, वाई वाले एंगल का और जेड वाले एंगल का, इन तीनों की वैल्यूज को हमें फाइंड आउट करना है। तो कैसे करेंगे फाइंड आउट? तो अगर आपने पैरेलल लाइन की प्रॉपर्टीज इंट्रोडक्शन वाले वीडियो में ध्यान से देखी होंगी तो उसी से ये पूरा का पूरा क्वेश्चन हो जाएगा। तो देखो सबसे पहले हम देखते हैं ये जो वाई वाला एंगल है इसको कैसे निकालें, क्योंकि वाई का और फिफ्टी फाइव का एक रिलेशन बन रहा है, और वो रिलेशन क्या है ध्यान से देखो। अगर मान लीजिए मैं दो लाइन बना दूं, ये दो लाइन है आपके पास, एक ये वाली लाइन हो गई कौन सी, ये जो दे रखी है सी डी वाली लाइन, यहाँ पर सी पॉइंट है कहीं, यहाँ पर डी पॉइंट है। एक ये वाली लाइन हो गई, इसका नाम क्या है, ई एफ। ठीक है, ये दोनों आपस में कैसी दे रखी है, parallel, C D E F के पैरेलल है। तो यहाँ पर एक लाइन ऐसे करके जा रही है, ये ऐसे, तो ये वाला जो एंगल है यहाँ पर ये कितने डिग्री का है, ये फिफ्टी फाइव का है, और ये वाला एंगल कितने का है, ये वाई का है। तो आपको ये पता है कि इन दोनों एंगल्स का सम कितना होता है, वन हंड्रेड एट्टी डिग्री, क्योंकि ये दोनों कैसे एंगल्स हैं, को इंटीरियर। मैंने आपको इंट्रोडक्शन वाले वीडियो में बताया भी था कि अगर दो लाइंस ऐसे करके आपको पैरेलल दे रखी हैं और उनको एक लाइन काट रही हो, तो जो सेम साइड ऑफ ट्रांसवर्सल पे अंदर की तरफ एंगल होते हैं, इंटीरियर होने चाहिए, मतलब अंदर होने चाहिए, तो इन दोनों लाइन के अंदर ही है ये, और सेम साइड ऑफ ट्रांसवर्सल है, ट्रांसवर्सल के एक ही तरफ है, तो इन दोनों एंगल्स का सम कितना होता है, वन हंड्रेड एट्टी। तो वहां से हम वाई की वैल्यू निकाल लेंगे। तो आप यहां पर सबसे पहले क्या लिखोगे अब, कि हमें दे रखा है since C D is parallel to कौन सी लाइन? ई एफ। ये हमें क्वेश्चन में क्या था? गिवन। तो आप क्या कह सकते हो कि y का और 55 का सम, y का और 55 का सम कितना होगा? 180, क्योंकि ये दोनों मिलकर कैसे एंगल है? को इंटीरियर। आप सेम साइड ऑफ ट्रांसवर्सल भी लिख सकते हो, कंसेक्यूटिव इंटीरियर भी लिख सकते हो। तो y इक्वल टू कितना आ जाएगा? 180 माइनस 55 डिग्री। तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 10 में से 5 गया तो 5, 7 में से 5 गया 2 और 1 एज इट इज आ गया। तो y की वैल्यू कितनी आ गई? 125 डिग्री। ठीक है, y आ गया। अब y को और x को देख रहे हैं तो ये दोनों के दोनों एंगल कॉरस्पॉन्डिंग है। ये कॉरस्पॉन्डिंग क्यों है, इसको भी ध्यान से देखो। अब मैं बस आपको ये वाली दोनों लाइन बनाकर दिखाता हूं, एक सी डी और एक ए बी। तो आप यहां पर ध्यान से देखो, अब एक लाइन है हमारी ये वाली जिसका नाम क्या है? ए बी, और एक लाइन ऐसे है जिसका नाम क्या है? सी और डी। ठीक है, यहां पर कहीं सी है इस जगह पर और यहां पर कहीं क्या है? डी। और ये लाइन मान लीजिए उनको इस तरीके से काट रही है। ठीक है, डी पॉइंट यहां पर है और सी पॉइंट यहां पर कहीं है। तो ये वाला एंगल है वाई और ये वाला एंगल कितना है? ये है एक्स। तो अब आप ध्यान से देखकर बताओ, इस तरीके के जो एंगल थे वो कौन से एंगल बताए थे मैंने? ये दोनों बताए थे कॉरस्पॉन्डिंग। अगर दो पैरेलल लाइन दे रखी है और ये भी लाइन के ऊपर है, ये भी लाइन के ऊपर है और दोनों एक ही तरफ आ रहे हैं, तो ऐसे एंगल्स को क्या कहते हैं हम? कॉरस्पॉन्डिंग। तो एक्स और वाई कैसे एंगल हो गए? कॉरस्पॉन्डिंग। इस तरीके से फिगर बताई थी इंट्रोडक्शन वाले को, ध्यान से देखो जाकर। तो एक्स और वाई कैसे एंगल हो गए? कॉरस्पॉन्डिंग Angles. और ए बी और सी डी उसके लिए क्या होनी चाहिए? पैरेलल। तो आप कहोगे कि ए बी और सी डी कहाँ पैरेलल है, तो वो ये रही। तो यहां पर आप लिखोगे कि हमें क्वेश्चन के अंदर बताया था कि A B is parallel to C D. ये क्वेश्चन में क्या था? गिवन। तो जितना अपने पास क्या दे रखा था? एक्स, उतना ही क्या आ जाएगा? वाई। दोनों के दोनों कैसे हैं? इक्वल, क्योंकि ये दोनों Angles कैसे हैं? कॉरेस्पॉन्डिंग Angles. और x तो हमें नहीं पता क्योंकि x तो हम निकाल रहे हैं, तो हमें पता है x y के इक्वल आएगा, तो y हमें पता है कितने का, 125 डिग्री का। तो x की वैल्यू आ गई 125। चलो x भी निकला। अब आप बात आती है कि हम z कैसे निकालें। तो z के लिए आपको थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। उसके लिए हमको एक चीज पता है कि यहाँ पर एंगल कितने का दे रखा है, 90 डिग्री, और ये वाला एंगल भी कितना होगा यहाँ से यहाँ तक, ये भी 90 डिग्री। उसके लिए क्यों कह रहा हूं मैं, ये वाली दोनों की दोनों लाइंस भी आपस में कैसी हैं, पैरेलल। ए बी को ई एफ के पैरेलल करना पड़ेगा, और वो कैसे होगा, ए बी सी डी के पैरेलल है और सी डी ई एफ के पैरेलल है, दोनों में सी डी कॉमन आ गई, तो इसका मतलब ए बी और ई एफ भी आपस में कैसी होंगी, पैरेलल। और दो पैरेलल लाइंस पर ये वाला एंगल और ये वाला एंगल एक ही तरफ आ रहे हैं, अंदर की तरफ, तो ये दोनों हो गए कॉरस्पॉन्डिंग। कैसे, ध्यान से देखो। जैसे एक लाइन है आपके पास ए बी, इस तरीके से लाइन दे रखी है ये ए बी और एक लाइन हो गई इस तरीके से। इस वाली लाइन का नाम क्या है? ई एफ बीच वाली लाइन भूल जाओ। ये हो गई ई और ये वाला क्या हो गया? एफ और ये एक ट्रांसवर्सल हो गई इनको काटती हुई। ठीक है, काटती हुई निकाल लेना है तो दोनों तरफ़ को, या फिर ऐसे ही रहने देना। तो ये वाला एंगल हमें दे ही रखा है, ये वाले एंगल में हमें दो एंगल दे रखे हैं। एक तो इधर की तरफ़ से ऐसे करके जा रहा है जेड और ये वाला एंगल हमें पता करना है। तो ये वाला एंगल का और इस वाले एंगल का सम कितना होगा? ये दोनों एंगल्स का सम 180 होगा, क्योंकि ये भी को इंटीरियर है। देखो, दो पैरेलल लाइन, ये इन्हें काटती हुई ट्रांसवर्सल के एक ही तरफ़ आ रही है इंटीरियर में, और सेम ही चीज़ यहाँ पर थी जब मैंने यहाँ पर बताई थी। दो पैरेलल लाइन, ये काटती हुई और ये दोनों की दोनों एक ही तरफ़ आ रही हैं अंदर की तरफ़। तो जैसे को इंटीरियर इन दोनों के बीच में था, ऐसी को इंटीरियर यहाँ पर, ठीक है, इसमें ये वाली जो लाइन है। तो आप यहाँ पर क्या लिखोगे? सबसे पहले आपको ए बी को ई एफ़ के पैरेलल करके बताना पड़ेगा कि ए बी और ई एफ़ पैरेलल कहाँ है, क्योंकि वो तो दे नहीं रखा। तो आप कैसे लिखोगे, ध्यान से देखिए। तो हमें क्वेश्चन में दे रखा है इट इज गिवन दैट, क्या दे रखा है हमें कि ए बी पैरेलल है किसके, सी डी के, और सी डी पैरेलल है किसके, ई एफ़ के। तो जब ये दोनों की दोनों पैरेलल हैं तो आप क्या कह सकते हो कि ए बी भी पैरेलल होगी किसके, ई एफ़ के। जब दोनों में या तो एल एच एस सेम आ जाए या आर एच एस, तो वो दोनों चीज भी आपस में कैसी होती हैं, पैरेलल या फिर इक्वल। तो जब ए बी ई एफ के पैरेलल है तो आप अब यहाँ पर लिख सकते हो ये वाला एंगल, इसका नाम क्या है, बी ए ई, ऐसे करके देखते हैं ना, तो एंगल बी ए ई, या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हो ई ए बी, ए बीच में आना चाहिए बस, और प्लस फिर इस वाले एंगल का नाम क्या है, इस वाले पूरे के पूरे एंगल का नाम क्या लिखोगे, इस पूरे के पूरे एंगल का नाम है A E F, A E F. तो यहाँ पर हमने लिख दिया एंगल ए ई एफ, और इन दोनों का सम कितना होगा 180 डिग्री, क्योंकि ये दोनों भी मिलकर कैसे एंगल है, को इंटीरियर। तो बी ए ई तो अपने को पता है कितने का है, 90 डिग्री का, ठीक है। और यहाँ पर आप चाहो तो बी ए 90 डिग्री का क्यों है, आप लिख कर भी बता सकते हो कि ये परपेंडिकुलर था तो इसी वजह से ये कितने डिग्री का हो गया, 90 डिग्री का। तो आप यहाँ पर पहले ही लिख कर दिखा देना कि बी ए ई कितने का है, 90 डिग्री का, और क्यों है, क्योंकि ई ए जो था वो परपेंडिकुलर था ए बी पर, इसलिए बी ए की जगह 90 डिग्री आ गया। अब ए ई एफ में, ए ई एफ ये पूरा का पूरा एंगल है, तो इसमें दो एंगल बन रहे हैं, एक तो जेड है, एक 55 है। तो इसकी जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, एक जेड वाला और एक 55 वाला। 55 वाले का चाहो तो आप नाम लिख देना यहाँ से, इक्वल टू में 180, 90 और 55 को अगर हम प्लस करेंगे तो कितना आएगा, 145 और प्लस जेड इक्वल टू में 180 डिग्री। इस जेड को इधर ही छोड़ दो, इस 145 को इधर ले जाओ, तो z इक्वल टू आ गया 180 माइनस 145।
तो z की वैल्यू कितनी हो जाएगी? तो z आ जाएगा आपका 35 डिग्री का। तो यहाँ से आपको z की वैल्यू भी पता चल गई। ठीक है तो आपने अगर इंट्रोडक्शन ध्यान से देखा होगा ना तो पैरेलल लाइन की प्रॉपर्टीज अगर आपको आती हैं ध्यान से तो फिर इन क्वेश्चंस के अंदर कुछ भी नहीं है, ये हलवा है। और अगर आपको पैरेलल लाइंस नहीं आती होंगी तो फिर बहुत मुश्किल लगने वाले हैं आपको ये क्वेश्चन क्योंकि आपको फिगर को समझना, फिगर के अंदर ही सब कुछ गिवन दे रखा है हमको। ठीक है तो ये हो गया आपका एग्जाम्पल नंबर सिक्स इसको ध्यान से कर लो और अगर अब तक इंट्रोडक्शन नहीं देखा तो पहले इंट्रोडक्शन देखना और फिर अगली एक्सरसाइज करना। उसी में भी इससे रिलेटेड ही क्वेश्चंस हैं, जो हमने पैरेलल लाइंस पढ़ी हुई हैं उनसे ही। पैरेलल लाइन की प्रॉपर्टीज इंट्रोडक्शन की मैंने डाली हुई हैं। तो कर लो इन तीनों एग्जाम्पल्स को और इसमें अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ लेना।